हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़कर है मैं एक मनोविकार सेक्स रोग सम्मोहन वैसन मुक्ति तग्य हूं मैं आज बताने माला हूं आपको बुरा बेकी यारदाश की बिमारी किया है कि यारदाश जो है मतलब बुद्धीं और यारदाश का कम होना कि यह बड़ा खतरना हो सकता है मतलब ऐसा है कि हमको चलाने वाले बुद्धी आप तो जिन्दंग के शीensi चलेगी होता क्या है कि कुछ पर लेको जैसे जैसे सी उमर बरते जाती है, वेसे वेशेर यादाश कम-कम होते जाती है। तो उसमें क्या होता है की चीजे兩個 कहां रखिए यादने रहना Bild और प्र pratica कपड़े उल्टे पहन लेना, कभी बातरूम से बिना कपड़े पहनते ही बाहर आ जाना या फिर रस्ता भूल जाना घर के घर में ही रस्ता भूल जाना मतलब कोई कमर में जाना कि वहां टाइलेट है टाइलेट में जाना कि वहां कोई कमरा है फिर लोगों के नाम नहीं याद रहना जैसे बिमारी बढ़ते जाती है ज्या तो यह उसको चुपाने के कोशिश कर लेते हैं मतलब चीजे टापटी पर रखना एक्जिस्टन्स में रखना मतलब लिखके रखना ऐसा करते लोगे और चुपाते हैं कि मेर को ऐसा कुछ हो गया उनको अपने पकल लिया कि आपको याद ने रह रहा है तो वो घुसा कर लेते चुपा हैंगे और घुसा भी करेंगे ऐसा उनको बोला तो अगर उनको याद ने रहता अपने को मानों पर जाता है कि इनको याद ने रहा आज कर पूरी बिमारी जो याद ने रहने की तो वो 65 साल के उपर कम से कम 5 से 10 टका लोगों को या बिमारी थे थी होती है और 85 उर्ट की उपर वीस से 40 टका लोगों को या रदाष की विमारी हो सकती हैं पूरी जो विमारी हा है या या उसमें से प्रक्चास से स्ाथ प्रतिशा लोगों को alzheimer's disease नाम की विमारी शती है उस को 20-30% लोग ऐसे हैं उसमें के जिनको ये यारदाश की बिमारी भुलक कड़ पना है उसमें से 20-30% लोग ऐसे हैं कि जिनको खून की जो नलियां रहती है ब्लेड वेसल तो उसमें से खून भेजे को पूरा नहीं जाना कम जाना उसको बुलते वैस्कुलर डेमेंशिया उससे हो और अशलिए बागे भी बहुत काराणने बुलक करणाएं कि जैसे hoping ज two morning गाया ये माफिग हो मार लुज गाया पूरा थिर शराब के वज़ divorced है है सीरादमि यह नाँлем की बिमारी होते हुसके फर प करिंस बिसन्स में ऐसा होता है तो इसे काफी सरी प्रेश्य कि ब्रें की ह उस में भी यह और depression में क्या होता है de recuperation जब होता है लोगों को मतलब निराश निराश की बिमारी जनको बिमारी है depression की तो उनको यारदाश नहीं रहेती हम को अंहां लगते हैं को ऐसा क्यों हो रहा बै dementia हो एक, भुलग कर पर् Still दिप्रेशन की वज़े से भी आ सकता है डिप्रेशन टीट कर दिया उसका तो अच्छा हो जाएगा पूरे डिमेंशिया में जितने भी डिमेंशिया मतले भुलकर पना की जितने भी कारण है जितने भी मिमारें उसमें से 10 से 15 परतिशत लोग अच्छे हो सकते है यदी बराब इनको बीमारिया अलग अलग चड़ जाती है कि यो खुट का केर नहीं करते हैं घर में भी रात हुआ रात हो गई तो उनको को समझ में आता वो ऐसा बेहुच जैसे हो जाते हैं उसको बोलते हैं कि उनको समझते हैं वह सोते हैं तब कमरे में लाइट होना जरू यह अकसर गिर जाते हैं बाथर में गिर जाएंगे रात को समझ गानि कहां जार आएगा वह गिर जाएंगे फ्रैक्चर हो जाएंगा ऐसे कोई बिमारियां को जल्ले हो जाते हैं और फिर उसमें उनकी मृत्य हो सकती है अधर्वास डिमेंशा जो है भूलक करपाना उसमें वह उसके वाई या वो गुलियां उनको देते हैं, कोई टॉनिक से, मिल्टे विटामिन से, वो उनको देते हैं, उनसे बातचीत करना, और उनको कॉंसिलिंग करना, उनके साथ में बैठना, उनको न्यूस पेपर पढ़ने देना, टीवी के सामने बिठाना, रेडियो सुनाना, बतलो उनको र हालना चालू कर देते हैं, घर में बैठो, अकेले बैठो, कोई बातचीत नहीं करेंगा, समस्ता नहीं है, और कान में सुनाएं आता हूंगाने तो और हाल मत पूछो, तो उनको न टालते हैं, उनको अपने में समा लेना, और उनका इलाश करना बो जरूरी है, हो सकता है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगाओ, आपके आज बाजु बाजु में आसपास कैसे कहीं लोग होंगे, उनको ही बिमारी होंगी, उनको ये जरूरी वीडियो शेर करो, आपको सब्सक्राइब करो, चारा स्यादा लोगों का वाट्साइप पे शेर करो, फेस्बूक की आइदा होंगा, और लोग इसमें अच्छे भी हो सकते हैं, तो थैंक यू बेरी मुच्छ